सब्सक्राइब कीजिए ब्रिश एस्पेशल को और दवाईए इस बेल आइकन को ताकि ऐसे ही ज्यान बर्धक बीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके नमस्कार दोस्तों आज के बेडियो में मैं आप से बात करने वाला हूँ कि 16 सेप्टेम्बर 2020 का दिन ब्रिश भरासी वालों के लिए कैसा बीतेगा आज के दिन आपके जीबन में क्या क्या पडिवर्तन क्या क्या बदलाब होगा लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 16 सेप्टेम्बर 2020 के पंचांग के बारे में आज तीथी है चतुरदसी नक्षत्र है मगा पक्ष है क्रिस्न पक्ष दिन है बुद्ध बार आज के दिन सुर्य उदे का समय है 6 बजके 6 मिनट में, सुर्य अस्त का समय है 6 बजके 24 मिनट में, रितु है सरद आज का दिन काल है 12 गंटे 17 मिनट 45 सेकेंड का महिना है अस्विन, आज के दिन सुभशमय नहीं है असुभ शमय सुरू होता है 11 बज के 50 मिनट एम से 12 बज के 40 मिनट पीम तक आज के दिन राहु काल सुरू होता है 12 बज के 15 मिनट पीम से 1 बज के 47 मिनट पीम तक आज के दिन दिसा सूल है उत्तर दिसा की ओर तो दोस्तों इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और इस वेडियो के नीचे जै स्री गनेस कमेंट कर दें दोस्तों इस वेडियो के अंत में आपके आज के दिन का भाग्य साली रंग भाग्य साली अंक और आपके आज के दिन का अनोखा टोटका है जिस टोटके को अगर आप आज माते हैं तो आपका आने वाला शमय बिहतर और सांदर हो जाएगा तो इस वेडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रियास करें शब से पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके कामकाज आपके काड़ च्छतर के बारे में दोस्तों कामकाज के दृष्टी कोन से आपका शमय बहुत ही जयादा बिहतर और सांदर है दोस्तों आप मेंसे जो भी लोग आज के दिन से नए काम की सुरुआत करना चाहते हैं तो नए काम को सुरू करने के दृष्टी कोन से आपका शमय आपका शाथ अवश्य देगा दोस्तों आज के दिन से अगर आप नए काम की सुरुआत करते हैं तो आने वाले शमय के दोरान आपके कामकाज में आपके काड़े अच्छत्र में आगे बढ़ने का मौका आपको अवश्य मिलेगा लेकिन अगर आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टी कौन से आपका शमय सामान से बहुत जयादा नीचे है दोस्तों आज के दिन अगर आप अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से कोई वादा करते हैं कोई प्रोमिस करते हैं तो वादा करने से आपको बचना होगा दोस्तों अगर आपके घर पडिवार की बात करें तो घर पडिवार के द्रिष्टी कौन से आपका शमय सामान ने रहेगा न जयादा बिहतर न जयादा खराब दोस्तों आज के दिन आप अपने घर पड़िबाड में सभी लोगों के शाथ अपने शंबंध को अच्छा बिहतर और मजबूत करने का प्रियास करें लेकिन अगर आपके धन संपती की बात करें तो पैसों के द्रिष्टी कोन से आपका शमय सामानने तोर पे बहुत ही जियादा बिहतर और सांधर है दोस्तों आज के दिन अगर आप कहीं भी धन संपती का निवेश करना चाहते हैं तो निवेश के द्रिष्टी कोन से आपका शमय आपका शाथ अवश्य देगा इस निबेस के वजह से आने वाले शमय के दोरान आपके जीबन में पैसों के मामलों में कहीं कोई पड़ेसानी नहीं होगा तो इसके बाद बात करते हैं आपके आज के दिन के अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक के बारे में दोस्तों आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली रंग है पारदर्सी और गुलाबी दोस्तों आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली अंग है दो यानि की टू तो इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका शमय बिहतर और सांदार होगा दोस्तों आज के दिन आप गव माता की सेबा करें गव माता को आप चारा खिलाएं दोस्तों अगर आप ऐसा करते हैं तो आने वाले समय के दौरान आपके जीवन में कहीं कोई पड़े सानी नहीं होगा तो दोस्तों इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस वीडियो के नीचे जै स्री गनेश कमेंट कर दें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें धन्यवाद जै सियाराम